हैलो दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है मेरे channel organic and hydroponic urban GrowPro पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सीताफल की छटनी के बारे में। दोस्तों, वैसे तो आप सीताफल में छटनी ना भी करो तो भी उस पर खूब सारे फूल आते हैं और फल भी बैठते हैं, पर यदि हम सीताफल की छटनी करते हैं तो हमें जो मिलने वाले फलों की गुणवत्ता है वो काफ़ी अच्छी होती है। दूसरा, जो आपका पौधा है, यदि आप छटनी नहीं करते हो तो ये अपने हिसाब से फैलता जाता है और आने वाले समय में इस पर काफ़ी सारी परेशानियां होती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि सीताफल के पौधों की छटनी क्यों करनी चाहिए, कब करनी चाहिए और कैसे करनी चाहिए ताकि हमें सबसे अच्छी क्वालिटी के फल मिले। दोस्तों, ये जो हमारे सीताफल के पौधे हैं वो जो बड़े वाले सीताफल जो आते हैं, जो डेढ़ से दो केजी का एक सीताफल होता है, इस वाले पौधे हैं। यदि मैंने जैसे बताया कि इस पर हम छटनी नहीं करते हैं तो क्या होगा, जैसे ही अपनी नई सीज़न आई, फुटान आई, आप देख सकते हो कि छोटी-छोटी डालियों पर भी काफ़ी सारे फूल आ रहे हैं। हर छोटी डाली पर ये फूल आ रहे हैं। अभी हम इसको ऐसे ही बढ़ने देंगे तो होगा ये कि छोटी डालियों पर जितने हैं खूब सारे फूल आए हैं, हो सकता है खूब सारे फल भी बैठे, पर वो छोटी डालियों वाले फल जो है वो साइज़ में बड़े नहीं होंगे। यदि इसी फलों को हम बड़ी डालियों पर ले पाए, जैसे मोटी डालियों पर ले पाए, तो उसमें बढ़ने वाले फलों की गुणवत्ता बहुत अच्छी होगी। और उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसकी छटाई करनी पड़ेगी। ये तो हो गया कि हमें छटाई क्यों करनी है। दूसरा, अभी छटाई कब करनी चाहिए। दोस्तों, सीताफल के पौधे में फूल जो अप्रैल महीने से आना शुरू होते हैं और जून, जुलाई, अगस्त तक फूल आते रहते हैं। दूसरा, हमें ये याद रखना होगा कि सीताफल के पौधे में फूल नई डालियों पर लगते हैं। तो यदि हम अप्रैल महीने में इसकी छटाई करेंगे तो नई आली डालने वालों पर फूल बैठेंगे और उस पर फल बैठेंगे। और यदि हम सारी छोटी डालियाँ निकाल देंगे तो नई आने वाली डालियाँ मोटी पर से होगी और उसका फल अच्छा बैठेगा। हम इसकी छटाई अप्रैल महीने की 20 तारीख के बाद और जून महीने की 15 तारीख के बीच कभी भी कर सकते हैं। यदि हम थोड़ा बहुत लेट भी करें तो भी कोई इश्यू नहीं है, पर तब तक पौधा काफ़ी सारा विकास कर चुका होता है और फिर जब हम कटिंग करेंगे तो उसके काफ़ी सारा न्यूट्रिशन लॉस हो सकता है। तो मेरे हिसाब से छटनी जब उसकी नई फुटाने शुरू हो जाए तब आप कर दो तो आपको सबसे ज़्यादा लाभ मिलेगा। अभी आप ये देख सकते हो पौधा, इसमें हम देखेंगे कि छटनी किस तरह करनी है। इसके लिए हमें एक नियम याद रखना होगा, इसकी जो भी पतली डालियाँ है उसको निकालना है। पतली डालियाँ मतलब इस तरह की।
जो डाली पेंसिल से मोटाई से पतली है, उसको हमें एक आंख रख के निकाल देना है, तो इसमें से नई जो फुटान आएगी वो मजबूत आएगी। जो डाली पेंसिल के साइज़ की है उसको हम क्या कर सकते हैं, इसको हम करीब एक फुट से दो फुट के बीच में कहीं पे भी काट सकते हैं जहां उसकी मोटाई पेंसिल से कम हो रही है। आपको मैं बताऊं इसको कटिंग करके, तो ये जो डाली है ये पेंसिल से छोटी है, तो इसको हम छोटा रख के काट लेते हैं। आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारे फूल आए हुए थे, पर हमने ये फूल को नहीं रखना है। और जैसे ये डाली है काफ़ी लंबी पड़ रही है, पर पेंसिल से ये पतली है, तो हमने इसको यहाँ से काट लिया। हमने इसको जहाँ से पेंसिल से पतली होती है वहाँ से काट लिया। इस तरह अभी डाली इतनी इतनी रह गई जिस पर हमें अच्छी फल धारणा मिलेगी। आप यहाँ देख सकते हैं कि दोनों डालियाँ पतली हो गई है, पेंसिल से पतली, हम इसको यहाँ से काट लेते हैं। तो इस तरह करने से हमारा जो सीताफल का पौधे पर जो साइज़ है उसकी, इसमें से जो भी नई डालियाँ फूटेगी उस पर अच्छे सीताफल बैठेंगे। तो दोस्तों, फल धारणा के लिए इस तरह की प्रूनिंग करनी है। इसके अलावा जो डालियाँ नीचे झुकती है उसको भी हम काट सकते हैं, और जो डालियाँ एक दूसरे में मिल जाती है जिस तरह की, उसको भी हम निकाल सकते हैं। ऐसा करने से हमारा पौधा हेल्दी बना रहेगा और हमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग मिलेगी। तो दोस्तों, यदि आपके पास भी सीताफल का पौधा है तो आप उसकी अभी छटनी करके अच्छी क्वालिटी के फल इस सीज़न में पा सकते हैं। Happy growing.